हेलो friends, welcome back my channel. मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे पालक थेपला। आपने मेथी का थेपला तो बनाया ही होगा, ये गुजराती रेसिपी है। आज हम बनाने वाले हैं पालक के थेपले और बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर दे देना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ ही बेल आइकन भी दबा देना ताकि आने वाली रेसिपी का हर अपडेट आपको मिलती रहे। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे 2 कप गेहूं का आटा लिया है। इसी में डालेंगे 2 चम्मच बेसन और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच मिर्ची, आधी छोटी चम्मच हल्दी, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे हम, आधी छोटी चम्मच जीरा और इसी के साथ हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच अजवाइन। इसे भी थोड़ा सा हम क्रश करके डालेंगे और 1 चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे, मेथी के सूखे पत्ते। और इसी के साथ हम दही डालेंगे। तो मैं यहाँ पे दही 3 बड़े चम्मच ले रही हूँ। आप दही से भी आटा लगा सकते हैं और पानी से भी लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे 3 चम्मच दही लिया है और 2 चम्मच तेल लिया है। अगर आपको ट्रैवल के लिए ले जा रहे, सफ़र के लिए ले जा रहे तो आप दही से ही आटा लगाएं, तो ज़्यादा लॉन्ग टाइम तक हम थेपले को स्टोर करके रख सकते हैं। अब इस अच्छी तरीके से पहले हम मिक्स कर लेंगे इन सब चीज़ों को, फिर थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम आटा लगा के तैयार करेंगे। जैसे हम पराठा का आटा लगाते हैं उसी तरीके से हमें आटा लगा के तैयार करना है। तो देखिए मैंने यहाँ पे पालक का हम थेपला बना रहे हैं, तो मैंने यहाँ पर एक पंच पालक को अच्छे से धो के साफ करके पेस्ट बना लिया है। इसे भी हम इसमें डाल देंगे और अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। तो हम इसे लगाने के लिए मैंने पानी का यूज़ नहीं किया है, पालक का पे, पेस्ट ही बना के मैंने उसी से आटा लगाया है। तो देखिए आटा लगा के तैयार कर लिया है मैंने। और पालक को पीसते टाइम पानी ना डाले, बिना पानी के ही पीसे। तो ज़्यादा पानी होने से फिर आटा को हमें ज़्यादा डालना पड़ेगा। मैंने यहाँ पे 2 कप आटा में मैंने 1 बंच पालक लिया है, एक गड्डी पालक लिया है पेस्ट बनाकर। चलिए इसे बेल लेते हैं। हम बेलने के लिए इसे पतला बेलेंगे, जैसे हम रोटी पराठा बनाते हैं उसे थोड़ा सा पतला बेलेंगे, ज़्यादा मोटा नहीं बेलेंगे। और अब इसे सेक लेते हैं। आप इसे आटा लगा के भी बेल सकते हैं या फिर तेल या घी लगा के भी बेल सकते हैं। और इसे दोनों तरफ से हम इस तरीके से जैसे पराठा सेकते हैं उसी तरीके से बनाएंगे। थेपला का होता है कि थेपले को हम दही से दही डालते हैं और पराठा जो होता है उसमें हम दही नहीं डालते हैं। तो ये डिफरेंस होता है थेपला और पराठा में। तो इसे तेल या घी लगाकर जिसे आप पकाना चाहे इसे सेक लीजिए अच्छी तरीके से दबाते हुए।
देखिए, मैंने थेपले को सेक लिया है दोनों तरफ से दबाते हुए और इसे मैंने दही के साथ सर्व किया है। आप इसे चाय के साथ खा सकते हैं, दही के साथ भी खा सकते हैं या सब्जी के साथ भी खा सकते हैं और बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं। और मैंने इसमें तिल भी डाला था, सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल डालने ऑप्शनल है, आप इसके बगैर भी बना सकते हैं। तो देखिए, बहुत ही सॉफ्ट हमारा थेपला बन के तैयार हो गया है। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ, मोड़ के भी दिखाती हूँ। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर भी करना। मैं मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, thank you for watching.